आज की इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं CS 201 की assignment no.3 का solution and यह है spring 2020 की assignment इस assignment के अंदर काफी लंबी चोड़ी चीज़ एक हैं and specifically यह assignments है इसके अंदर हम जो topics cover करने वाले हैं वो mainly classes के उपर हैं so अगर आप CS 201 के of course आप student है और आपको classes के बारे में नहीं पता तो इसके बारे में मैंने एक detailed video का link आपको description में दिया हुआ है वहाँ से जाके आप समझ सकते हैं कि classes C++ के अंदर कैसे बनती है और उनका क्या concept होता है plus आप of course आपने exams की त्यारी भी करनी है तो आप मेरे CS 201 की पूरी series एक complete तो नहीं है लेकिन incomplete ही है लेकिन उसमें थोड़े बहुत major topics हैं सारे and उसके through आप अपने exam की तरही अच्छे से कर सकते हैं तो जितनी भी चीज़ें आपको require होंगी उनका link आप तो नीचे वीडियो के नीचे description में मिल जाएगा आप वहाँ से जाके उन चीज़ों को access कर सकते हैं तो चलें अब हम देखते हैं कि इस assignment के अंतर हमारे पास क्या है तो अगर हम इसकी question file को read करना शुरू करें तो यह काफी लंबी चोड़ी है तो इसके लिए मैं आपको directly आपको overview देता हूं कि इसमें हमने करना क्या है इसमें वारा basic सा काम यहां तक है इसमें हमने एक class बनानी है sports के नाम से and उसके अंदर हमने कुछ functions create करने है उसके अंदर हमने first of all हमने data members देने है in name से then हमने उसके अंदर कुछ functions create करने है and हर function के through हमने कुछ functionalities perform करवानी है so अगर user जो है वो first one press करता है तो file में input होना चाहिए two press करता है तो file के अंदर मुझूद data read होना चाहिए three press करता है तो specific function four करता है तो specific and of course five करता है तो specific इसी तरह so on जो है different methods के through हम different functions यहां पर perform करेंगे अब यह सारे का सारा काम classes के अंदर हो रहा है और यह सारी चीज़े हमने classes के अंदर complete करनी है so अगर मैं solution आपको सामने आपको बना के दिखाओं तो काफ़ी time लाग जगए इसलिए solution file में बस बनी पड़ी है already and यह मैं आपको समझा देता हूँ कि इसके अंदर करना क्या है one more thing अगर आप यहां तक देख रहे हैं तो आपको एक और चीज़ बता दू इस solution file के अंदर एक छोटी सी mistake है और वो mistake है और around इस जगह पे जहां पे हमने file को read करना है जो read file का function है उसके अंदर एक mistake है तो उस mistake को हमने कैसे cover करना है कैसे यहां से हमने खत्म करना है वो हम देखेगे क्योंकि यह वाली जो file है यह मुझे internet से मिली थी and मैंने इसको counter check किया और यह file बिल्कुल ठीक थी और मेरे भी concepts यही थे और मैं भी इसी तरीके से बनाता है variable name कुछ different हो सकते थे लेकिन यह वह है internet की file है बट इसके अंदर कुछ mistakes हैं और वह भी मैं आपको बताऊंगा कैसे का दूर करनी है और इसके अरावा मैं आपको समझा भी देता हूं कि इसके अंदर हमने करना क्या है सो basically यह है कि हमने एक program बनाना है जिसके अंदर multiple classes होंगी and उसके बाद user जो है उससे हम values पूछेंगे and user जो भी number enter करेगा उसके according हमारा program run होगा तो अगर user कहता है कि one press करना किया जाए तो वो values को record करेगा तू के लिए values को read करेगा थृ के लिए वो उन values को बताएगा जो A से start नहीं होती 4 के लिए वो उन values को check करेगा यह कितनी हैं जो lower cases letter start होते हैं 5 दबाने से वो उन characters को show करवाएगा जो upper case letter से start होते हैं and 6 दबाने से वो उन values को show करवाएगा या उन values की तदाद को show करवाएगा जो digits से start होते हैं इनका जो output है वो यहाँ पे हमें यह जो question file में लिए है इसके अंदर काफी हतक दिया हुआ है तो आप इसके साथ भी match कर सकते हैं जो हमारा output आने वाला है first of all क्या होता है जैसे आप लों को पता होगा कि जब भी हम कोई भी program लिखते हैं C++ में तो वो program हमारा main से start होता है तो हम directly main पे आ जाते हैं and main से आके हम देखते हैं कि यह आगे कैसे काम करेगा main में आने के बाद हमने क्या किया कि एक variable बना लिए choice के नाम से क्योंकि हमने user से choice लेनी है और हम उसी choice को again switch के अंदर पुट करेंगे आप यहाँ पे if भी use कर सकते हैं लेकिन जो given condition है उसके according switch जो है वो ज्यादा accurate रहेगा then हमने यहाँ पे किया किया कि हमारी sports class थी उसका एक object यहाँ पे बनाया हुए अब यह objects क्या होते हैं और यह क्यों बनाते हैं यह आप उस video के अंदर देख सकते हैं जिसका link में आपको description में दे दूँगा then हमने यहाँ पे एक और बनाया है variable character iterate के नाम से इसका बनाने का मकसद यह था कि जब तक user चाहे इस portion को जो है वो run करता है which means कि जैसे यह portion इतना portion execute हो जाएगा तो वो हमारी user से पूछेगा कि क्या आप इस portion को इन steps को दुबारा repeat करना चाहते हो so उसके लिए हमने एक variable बना लिया इसके अंदर user y या n या कुछ भी इस तरह लिखेगा and जो भी value वो यहाँ पे put करेगा उस value की basis पे यह program repeat होगा या नहीं होगा and इसको हमने रख दी है do के अंदर चाकि जब यह program चले at least यह एक बार run हो and उसके बाद user जिस type की values को put करता है उसकी basis पे depend करे कि दुबारा इसने run होना है या नहीं so जब हम आये switch के अंदर तो switch के अंदर हमने आके क्या किया कि हमारे पास one से लेके six तक values थी यहाँ पे तो हमने उसके जो हैं वो छे cases बना लिए on करते करते फोर पे lower का five पे upper का and six पे digit का function जो है यह execute होना चाहिए आप इन functions के name जो है वो change नहीं कर सकते क्योंकि यह requirement के अंदर लिखा हुआ है कि हमने यह वाले functions बनाने हैं so आप इनके names जो है वो change नहीं कर सकते आप अगर जाहें तो यहां पे हमारे पास जो object name है आप इसको change कर सकते है accordingly फिर आपको जितनी भी जगा पर यह support लिखा हुआ है उतनी जगा पर यह support जो है वो change करना पड़ेगा so first of all यहां से हम दो या तीन देख लेते हैं input file देख लेते हैं इसके लावा हम इन में से कोई एक देख लेते हैं और आपको समझा देता हूँ कि यह functions कैसे काम करते हैं so first of all अगर user one press करता है तो यहां पे case one execute होगा support.input file जो है वो execute हो जाएगा यानि कि हमारा support class के अंदर input file का function execute हो जाएगा अब वो कहां पे पड़ा हुआ है वो पड़ा हुआ है हमारे program के top पे तो यह रही है हमारी support class इसके अंदर हमारे पास जो variables हमें required थे जो data members हमें required थे वो हमने बना लिए हम यहां पे character के भी बना सकते थे लेकिन classes के अंदर जब हम characters बनाते हैं तो वो हमें array बनाना पड़ता है अगर आप characters का data store करना चाहते हो तो वो हमें array बनाना पड़ेगा जो हमें pointer का बनाना पड़ेगा तो उसके लिए फिर हमें different methods जो हमें यूज करने पड़ेंगा like setters and getters अगर आपको नहीं पता तो again I repeat उस video से आपको पता चल जाएगा कि यह क्या होता है तो यह program काफी lengthy हो जाना था इसलिए directly string use कर लिया and program को समझा दिया कि string क्या होता है then हम बात कर रहे थे input file की तो यह रहा हमारा input file का function यहां से लेकर around यहां तक इस पूरे function के अंदर हमने क्या किया है अगर user one enter करता है तो program जो है वो execute होगा इतने portion के अंदर अंदर सिर्फ इतना portion execute होगा and इस portion के अंदर क्या execute होगा सबसे पहले तो यह वाली line which is 21 यहां से लेकर यहां तक ठीक है यह वाली line execute होगी कि writing in the file उसके बाद वो user से player का name पूछेगा वो player name में चला जाएगा उसके बाद user से game का name पूछेगा game name में चला जाएगा and total wins पूछेगा वो वहाँ पे चली जाएगी जैसे ही यह data इस portion के अंदर store होगा उसी इस data के related जो है एक file create की जाएगी off stream यानि के output stream जो है यहां पे की जाती है file को create करने के लिए तो जिस folder के अंदर ये वाली file पड़ी होगी cpp file उसी folder के अंदर sample.txt की नाम से एक text document file जो है वो बन जाएगी and ये sample भी name आप change नहीं कर सकते क्योंकि यहां पे एक requirement के अंदर लिखा गया है कि आपने sample file जाए वो execute करनी है तो इसके अंदर हम नाम change नहीं कर सकते क्योंकि नाम इन्होंने given दिया हुए sample.txt file अब इतना जो portion है ये void input वाला जब ये execute होगा user से वो values लेगा इतने portion में इतने portion के अंदर वो file के अंदर जो है वो एक file create करेगा सबसे पहले sample.txt extension की इसके अंदर जो data यहां पर user enter करेगा उस data को store कर लेगा and if in any case file अगर नहीं create होती sometimes security issues होते हैं administrator issues होते हैं तो file अगर create नहीं होती तो हमारे skin के ओपर ये वाल एरर आजएगा कि can't open input file named sample.txt क्योंकि किसी भी reason के वाईसे ये file जो है वो open नहीं हो रही create नहीं हो रही and उसके बाद जैसी है यहां पर इतने portion में file create हो जाती है in lines की वज़ा से वो data जो user ने enter किया है वो उन file के अंदर enter हो जाएगा player name, game name and total wins और वो enter करने के बाद उस file को close कर देगा यानिके save करके बंद कर देगा and उसके बाद हमारे पास लिखा आ जाएगा data have been entered in file यह सारी सीज़ यहां पर हो जाएगी so अब हम इस step को perform करके देखते है कि क्या one दबाने से यह होता है and अगर होता है तो क्या file create होती है तो हमने क्या करना है कि इस folder को हम open कर लेते है and then इसके साथ ही हम यहां पर अपना dev जो है वो भी open कर लेते है ठीक है अब यह वाला वो folder है जिसके अंदर यह file पड़ी हुई है आप यह देख सकते हैं CS201 की assignment number 3 यह file name यहां पर पड़ा हुआ है and यह तो चलो question file है अब अब हम इस file को जब compile करेंगे तो यहां पर सबसे पहले इसकी एक exe file बननी चाहिए तो मैंने file को compile किया file के अंदर कोई error नहीं था और यहां पर इसकी exe file बननी अभी तक text file नहीं बनी क्योंकि हमने data अभी तक enter नहीं किया जब हम data enter करेंगे यह वला data ले लेगा यहां पर फाइल क्रिएट करेंगा और यहां पर data को enter करेंगे चले देखते हैं कि क्या वो file क्रिएट करके data एंटर करता है या नहीं तो प्रोग्राम को run किया और इसके बाद हमने चुकी one press करना है file create करने करे लिए यहां पर one लिख लेते हैं और उसके बाद जैसे ही मैं एंटर प्रेस करता हूँ वो यहां पर आजेगा do you data have been entered in the file and उसके साथ कि आपने देखा होगा यहां पर sample.thd की file जो है वो फॉरन से create हो गई थी अगर आप ने नहीं होर किया तो आप पीछे करके दोबारा देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने यहां पर एंटर प्रेस किया वहां पर sample.text file जो है वो बन गई है अबर हम इस text file को open करते हैं तो जो data हमने यहां पर एंटर किया था which is abc cricket and 50 तो वो यहां पर enter हो चुका है it means कि हमारी यह वाली functionality तो काम कर रही है अब second functionality यह आती है कि हमने search करना है इसके अंदर से कि यह वाली files कौन सी है या lower case या upper case वगड़ा कौन सी है तो उन में से कोई एक search कर लेते हैं and end पे हम देखेंगे कि read file के अंदर क्या problem है तो यहां पे हम जाते हैं बिल्कुल end पे and इसके अंदर हमारे पास यह different other functionalities available है read file है lower है upper है तो अब हम 5 के through upper की file जब कर लेते हैं तो program को execute करते हैं यहां पे हम press करते हैं 5 और enter दबा देते हैं तो इसने कहा the number of lines started with upper case characters are 0 चुके यहां पे कोई भी line ऐसी नहीं है जो upper case character के साथ जो है वो execute हो रही है तो उसने वहां पे कहा दिया कि वो 0 है तो अगर मैं वाय दबा की yes करता हूं और continue करता हूं तो अब हम यहां पे upper को वजाए lower कर लेते हैं 4 कर लेते हैं अब इसको two कहना साइए तो उसने कहा दिया यहां पे two है because यहां पे ABC lower case और cricket lower case यह तो digit है इसलिए इस नहीं execute नहीं किया so digit को भी हम एक बर confirm कर लेते हैं just to make sure कि यह काम कर रहा है या नहीं तो यहां पे हम six enter करते हैं तो इसने बता दिया कि जो digit से start हो रही है वो one है और अगर हम seven enter करते हैं तो इसको देना चाहिए कि invalid twice तो वो उसने दे दिया है और यह सारे outputs जहें यहां पे आगर आप देख सकते हैं इन्होंने question file के अंदर लिखे हो है कि invalid twice enter seven press करने पर या कोई भी प्रेस करने पर तो यह सारी functionalities काम कर रही है अब बात आती है कि read file के अं अब इस function के अंदर अगर आप देखें तो सबसे पहले होती है कि हमने file को read करना है file को कौन सी file read करनी है हमारे folder के अंदर एक file पड़ी हुई है sample.txt के नाम से और हमने उस file को read करना है इतने portion के अंदर वो check करेगा कि वो file available है या नहीं और हमने उसको read करने के लिए उसको open कर हमने यहां पर if लगाया if in file यानि कि अगर यह in file का function successfully execute होता है यानि कि file वहां पर exist करती है तो वो क्या करेगा यहां पर एक string create कर दिया dt के नाम से आप यह different नाम से save कर सकते हैं data के नाम से कुछ भी लिख सकते हैं यह जस्ट एक reference आप कह सकते हैं reference variable है kind हो ठीक है तो हमने यह यहां पर एक variable create किया string का and इसका purpose क्या था कि इन file के अंदर यानि कि हमारी file के अंदर जो data पढ़ा हुआ है वो dt की तरफ ट्रांसर करें यानि कि data के तरफ ट्रांसर करें and हम उस data को यानि कि जो भी हमने इसके अंदर यहां पर लिखा हुआ है इसको screen के उपर share कर वा लेंगे जैसे ही यहां पर इसको data मिलता जाएगा यह while loop चलती जाएगी जब तक इसको data मिलता जाएगा while loop चलती जाएगी and वो data जो है वो screen के उपर output होता जाएगा जैसे ही file खतम हो जाती है खाली हो जाती है while loop को जाहर है data नहीं मिलेगा जब उसको data नहीं मिलेगा तो वो terminate हो जा जो कि आप आगे लेक्शन नमबर 27-28 के अंदर आप लोग पढ़ेंगे अगर यह कंडिशन नहीं होती यानि कि अगर उसको फाइल नहीं मिलती या फाइल एक्जिक्यूट नहीं होती तो वो हमें एरर देगा can't open input file named और आगे फाइल करने हैं हमने call कर वा लिया कि जो फाइल आप open करवाना चाहते हैं वो open नहीं हो सकती हो सकता है कि फाइल एक्जिस्टी नहीं करती या हो सकता है उस फाइल के उपर को security issues हैं तो उस वज़ा से फाइल को access नहीं मिल रही इस प्रोग्राम के थूँ यहां तक देखने में तो बिल्कुल ठीक है और इसको save कर लेता हूँ और इसको बंद कर देता हूँ अब यह sample file के अंदर कुछ नहीं पड़ा हुआ लेकिन जब मैं इसको run करता हूँ और to press करता हूँ तो यहां पे मुझे किसी किसम का कोई error या कोई भी message show नहीं करवा रहा कि file के अंदर आपने जो to press किया है उसकी वाज़ से कोई impact पड़ा है या नहीं जब के हमारी question file के अंदर अगर आप देखें तो पहले जो दो screen shorts हैं उनके अंदर यहीं चीज सबसे पहले बताई गी है कि वो अगर to press करता है और उसमें file को create नहीं किया हुआ भी तक तो हमारा program show करवाएगा file is empty populate the file first या अगर file exist नहीं करती या file नहीं बनती फिर तो वो कह देगा कि can't create file जो हमने यहां पे error लिखा हुआ है लेकिन अगर file exist करती है लेकिन उसके अंदर data नहीं है तो उसको कहना चाहिए कि file आपकी खाली पड़ी हुई है तो उसके बाद हमारा user क्या करेगा पहले one press करेगा उसमें data enter करेगा फिर two के through जो है उस data को retrieve करेगा तो अब हमने यहां पे क्या करना है हमने यहां पे एक ऐसा check sum लगाना है एक इसम का जिससे हमारा program जो है वो यह check करे कि अगर file empty है तो उसको उसने किस तरीके के execute करना है इसको करने के दो से तीन method है एक तो is empty का function होता है उसके लिए उसको पहले define करना पड़ता है इस empty को और उसके बाद उसको आप use कर सकते है उसके बाद telg का function होता है जिसके थू हम file की length के थू हम कर सकते है तो अगर उसकी file length ही यानि कि उसमें कोई character नहीं है file length is equal to zero है तो फिर हम उसको कह देंगे के file is empty तो इस हमारे case में यहाँ पर क्या है कि हम जादा इसको लंबा चोड़ा नहीं करना चाहते तो इसके अंदर जो best method मैंने सोचा है वो यह था कि जब यह हमारी while loop चलेगी और यह इसकी functionality को read करेगी तो उसके बाद यह जो statements हैं इस statements में तब ही execute होना है जब while loop को किसी तरह का को specific data मिलेगा इस functionality के अंदर क्योंकि यहाँ पर एक check sum है get line है line को read करना है तो line को तभी read करेगा जब वहाँ पर line available है अगर इसको कोई भी line available नहीं मिलती पूरी file के अंदर तो वो इसको read ही नहीं करेगा और हमें कुछ नहीं मिलेगा और उसके बाद ही हमें ऐसा कुछ message show करवा है कि आपकी file empty है उसके लिए हम क्या करते हैं सबसे पहले हम यहाँ पर एक variable create करते हैं int और यहाँ पर आप यह किसी किसम का भी एक variable name लिख सकते हैं तो normally जब exceptions वगरा थो करनी होती है तो हम flag का नाम यूज करते हैं इसका कोई लाजमी नहीं है कि आपने flag ही यूज करना है ल इस statement के आगे हम अपने flag को plus plus कर देते हैं यानि कि हम यहाँ पर अपने flag के अंदर increment कर देते हैं सो हमने flag को zero से initialize किया और उसके बाद यहाँ पर हमने increment कर दिया सो इसका मतलब यह है कि अगल यह while group को एक भी line मिल जाती है तो यह वाली जो statement है यह at least एक बार execute हो जाएगी अगर यह execute हो जाती है तो हमारी flag की value जो है वो change हो जाएगी 1,2,3,4 जितनी बार भी execute होगी उतनी बार value change हो जाएगी छीक है इसके बाद हमारा कोई लेना ना नहीं है then हम क्या करते हैं कि while loop से बाहर आ जाते हैं and यहाँ पर आके हम एक message जो है वो इसके बाद हम यहाँ पर लिखते है फ्लैग double equals zero तो उसके बाद हमें message जो है वो screen के ओपर show करवा दे यह वाला message जो इन्होंने हमें show करवाने के लिए कहा था which is file is empty populate the file first तो वो हम यहाँ पर ल अब यहाँ पर क्या होगा कि फ्लैग का एक variable बीच में आ गया अब फ्लैग यहाँ पर अंदर लगा हुआ है अगर यह statement execute होती है तो फ्लैग की value change हो जाएगी यानि के 0 नहीं रहेगी तो इतना portion execute ही नहीं होगा and अगर यह वाली statement execute नहीं होती तो फ्लैग की value 0 रहेगी and then य यह वाली if जो है वो execute होगी so just in case अगर यह if भी execute नहीं होती और यह if भी execute नहीं होती तो हमारा else जो है वो execute हो जाएगा इसका तो फरक ही नहीं बढ़ता अगर यह हो या ना हो लेकिन अगर यह execute नहीं होती तो ना यह वाली होगी और else हमारा execute हो जाएगा so अब हम run करके press करता हूँ तो यहां पे enter press करने भी इसने कहा दिया कि file is empty आप उसके अदर data जो है वो insert करो तो जस्तिन केस हम अपनी तरब से कोई data यहां पे insert कर लेते हैं तो उसके बाद अगर मैं दोबारा इसको compile and run करता हूँ या केला रन करता हूं तो यहां पे आप देख सकते हैं कि जो डेटा वहां पर पड़ा हुआ था वो डेटा उसने मुझे वहां पर शो करवा दिया है और किसी किसम का एरर इसने मुझे यहां पर अब शो नहीं करवाया सो यह था complete solution CS201 की assignment का यह assignment की file जो है आपको मेरी website पर मिल जाएगी उसका link आपको description में मिल जाएगा आप वहां से जाकि यह file को access कर सकते हैं कोशिश कीजएगा कि आप इस file को खुद से recreate करें जहां जहां पर कुछ variables जो हैं वो different name के use किये जा सकते हैं जैसे यहां पर मैंने in file यूज किया था आप उसको change कर सकते हो और यहां पर हमारे program के अंदर अब किसी किसम का कोई error नहीं है और हमारा program जो properly execute भी हो रहा है हमारी requirements के according so thanks for watching this video and this video को आपने दोस्तों सा लाजमी शेयर कीजिएगा take care, Allah आफिस